Hello students, welcome to my YouTube channel Geography Guru. आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं क्लास नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ की EMC worksheet नंबर 8 को। आज की वर्कशीट भी बेहद ख़ास है। वैसे तो ईएमसी की जितनी भी वर्कशीट होती है वो कुछ अलग होती है, स्पेशल होती है, बहुत कुछ लाइफ स्किल्स के बारे में हमें सिखा के जाती है, बहुत कुछ ऐसा सिखाती है जो शायद हमें किताबों में ढूंढने से ना मिले। तो इसको जितना अधिक हमें इसको वर्कशीट के तौर पर लेना है, उससे ज़्यादा ज़रूरी होता है इसको समझना। आज हम बात करने वाले हैं इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन की, जो हमने पिछली वर्कशीट में भी किया था। इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन पार्ट टू है, यानी प्रभावी संचार का दूसरा भाग हम यहाँ पर लेकर के आए। इसमें हम समझने की कोशिश करेंगे कि इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन के लिए हमें और क्या कर सकती हैं, कैसे किया जा सकता है। और एक और ख़ास बात होती है कि यहाँ पर हम एक्टिविटीज़ ज़्यादा करते हैं, कुछ कहानियाँ हैं वो इंक्लूड करते हैं ताकि हम इन चीज़ों को और बेहतर तरीके से समझ पाएँ। थोड़ा सा रिकैप्चुलेट कर लेते हैं। हमने पिछली वर्कशीट में समझा था कि अच्छे से अपनी बात को रखना एक कला होती है और उसके लिए दो चीज़ें ज़रूरी है। पहला, ध्यान से सुनना और उसके बाद है अच्छे शब्दों में उसको बताना। दोनों चीज़ें ज़रूरी हैं। अब ध्यान से नहीं सुनेंगे तो हम ठीक से अपनी बात को नहीं रख पाएंगे, और दूसरा, ठीक से अपनी बात को रखने के लिए हमारे पास सही से समझना बहुत ज़रूरी है। आज हम थोड़ा और आगे बढ़ेंगे, हम बात करेंगे कि इसके अलावा और कौन सा कारक फैक्टर होता है जिससे हमारा कम्युनिकेशन और बेहतर बन सकता है। चलिए शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी वर्कशीट नंबर 8 है जो कि क्लास 9, 10th, 11th, 12th के लिए होती है। आज की हमारे टॉपिक है वो इफेक्टिव कम्युनिकेशन और ये इसका सेकंड पार्ट है। हमने पिछली वर्कशीट में कुछ पढ़ने का, कुछ समझने का प्रयास किया था और उसमें हमने कुछ एक्टिविटीज़ की थी। कौन सी एक्टिविटीज़ थी आपको शायद याद होगा, उसको आपने अपने परिवार के साथ या अपने फ्रेंड्स के साथ उसको किया भी होगा, दोहराया भी होगा कि पिछली वर्कशीट में आपने अपने परिवार के सदस्यों और दोस्तों के साथ ध्यान से सुनने, स्पष्ट रूप से बोलने का अभ्यास किया था कि ध्यान से सुनना कितना ज़रूरी होता है कि हम सुनेंगे तभी उस चीज़ को रिप्रेजेंट कर पाएंगे ठीक ढंग से, क्योंकि यहाँ पे हम रिप्रेजेंटेशन की बात नहीं करें, हम बात करें प्रभावी, इफ़ेक्टिव हो कि सामने वाले को मन करे कि ये कब बोलेगा और कब मैं सुनूं, मतलब ऐसा हमें बनाना है। तो उसमें हमने अभ्यास किया था कि सुनना एक बड़ी कला होती है। अब हम आज कुछ एक्टिविटीज़ के थ्रू समझेंगे कि इसके अलावा क्या ज़रूरी होता है। जैसे यहाँ पे हमें दो पिक्चर दी गई, ध्यान से देखिए। अब यहाँ पर इस पिक्चर से रिलेटेड कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं, वाक्य दिए हैं कि मैं एक बल्ब हूँ, मेरा नाम रौनक है, मेरा उद्देश्य है सबसे चमकदार रोशनी देना, मुझे ज़रूरत होती है बिजली की। अब यहाँ पे देखिए कि जो कम शब्दों में सारी जानकारी हमें मिल गई है, तो ये क्या है? Effective Communication है। नाम आ गया मेरा नाम, मैं एक बल्ब हूँ, मेरा नाम रौनक है, क्योंकि रोशनी से संबंधित है तो रौनक नाम इसको दिया गया है यहाँ पर। मेरा उद्देश्य है सबसे चमकदार रोशनी देना, ये इसका उद्देश्य है, और ज़रूरत होती है बिजली की। तो ये Effective Communication है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो दूसरी तरफ दिखाया गया कि अगर Effective Communication आओ तो कई बार हमारे लिए खुद के बारे में दो मिनट बताना भी मुश्किल हो जाता है। कोशिश कीजिए आप कि अगर आपको ये पूछा जाए कि खुद के बारे में बताइए, अपना इंट्रोडक्शन दीजिए, तो हमारे पास जो इतनी बड़ी एज में हमने बहुत कुछ किया होगा, लेकिन दो मिनट में सब खत्म हो जाता है। तो ये यहाँ पर हमें एक उदाहरण देके बताया गया है कि Effective Communication में एक ये भी होता है कि हम अपने पॉइंट के साथ बने रहें, हम टू द पॉइंट बात करें, हम मुद्दे की बात करें, मुद्दा कहीं नहीं भूल जाना चाहिए। हमारे ग्रेजुएशन में एक हमारे टीचर हुआ करते थे बीएड के दौरान, तो वो बहुत नॉलेजेबल थे। पीछे किसी एक वर्कशीट में भी हमने डिस्कस किया है। लेकिन जब वो बोलना शुरू करते थे और जब वो बोलना ख़त्म करते थे, उन्हें खुद को भी नहीं पता होता था कि किस बारे में मैं डिस्कस करने आई थी या किस बारे में हमने डिस्कस किया, और ना ही हमें पता होता था, कच्चे में उतर जाते थे। तो यहाँ पर यह भी ज़रूरी है कि हम जो मुद्दा है, अहम मुद्दा है, उससे भटके नहीं। अगर भटक गए तो शायद फोकस नहीं रहेगा सुनने वाले का। यहाँ पे एक गतिविधि दी गई कि ऊपर लिखी पंक्तियाँ पढ़कर आपको रौनक के बारे में क्या पता चला। हमें पता चला कि रौनक है वो एक बल्ब है और उनका उद्देश्य है वो सबसे चमकदार रोशनी करना और उसके लिए बिजली की आवश्यकता होती है। हमें लगभग सारी जानकारी वो पता चल गई। इस गतिविधि को हमें परिवार के सदस्यों के साथ मिलकर करना है, यानी कि कोई वस्तु बनने की कल्पना करनी है और उद्देश्य और ज़रूरतें वो बतानी है। आप अपने फ्रेंड्स के साथ कर सकते हो। आपको ये लग रहा होगा कि ये बचकानी है, लेकिन इन चीज़ों से हम बहुत कुछ सीखते हैं। अगर आप आईएएस या आईपीएस जिन्होंने इंटरव्यू दिए हैं या जो आगे बढ़े हैं, अगर उनके बारे में आपने पढ़ा है तो ज़रूर महसूस किया होगा कि ये जो सारी चीज़ें हैं, छोटी-छोटी जो चीज़ें हम सीखते हैं, बहुत महत्वपूर्ण होती है आगे की हमारी लाइफ के लिए। तो यहाँ आपको भी ऐसा ही करना है, परिवार के सदस्यों के साथ एक्टिविटी करनी है कि आप कैसे अपनी बातों को रख पाते हैं, किन शब्दों का आप प्रयोग कर पाते हैं। थोड़ा कॉन्फिडेंस है आपका बूस्ट होगा। ये तो बात हुई कि किसी वस्तु के उद्देश्यों और ज़रूरतों की कल्पना करने की, कल्पना करनी है। अब बारी है अपने परिवार के सदस्यों के साथ वास्तविक उद्देश्यों और ज़रूरतों पर चर्चा करने की। तो आपको भविष्य के उद्देश्य क्या है, आपकी ज़रूरतें क्या है, उनके बारे में भी चर्चा करनी है कि हमें क्या बनना है, क्यों बनना है, कैसे बनना है। कई बार हम एक छोटी सी लाइन में बता देते हैं कि मुझे डॉक्टर बनना है, मुझे सिविल इंजीनियर बनना है, छोटी सी लाइन, लेकिन उससे आगे सोचते नहीं कि सोचेंगे।
सोचिए, इस गतिविधि के माध्यम से सोच के देखिए, क्या राह इतना आसान है? अगर मुश्किल है तो क्यों मुश्किल है? मुश्किल है तो उसका हल क्या होगा, कैसे होगा? तो वो सब कुछ आपको सोचना है ताकि आपका कंसेप्ट क्लियर हो। जब भी हमें बोलना हो तो हम तभी बोल पाते हैं जब हमारे पास क्लियरिटी हो, क्या, क्यों और कैसे की। तो यहाँ पे जो रौनक है, तो उनके पास एक चीज़ हमने ये सीखी कि हमें टू द पॉइंट रहना होना चाहिए। हमारे पास कंसेप्ट किसी भी तथ्य में जहाँ बोलना है वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, साफ होना चाहिए। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं हम। यहाँ पर <clears throat> जैसे दिया गया है कि क्या प्रभावी संचार में ध्यान से सीखने और स्पष्ट बोलने, ये दो चीज़ें हम पहले सीख चुके हैं, के अलावा और भी कुछ सीखने को है, ज़रूर है। ये हम थोड़ा और आगे जाके और अच्छे तरीके से समझेंगे। यहाँ देखिए कुछ चित्र दिए गए, पिक्चर दिए गए, आपको दिखाई दे रहा है। तीन तरीके हैं जिनसे हम अपनी बात है वो आगे पहुंचा सकते हैं, पहला, दूसरा और तीसरा। अब इसमें पहला जो चित्र दिया गया है इसमें अन्य लोगों को प्रभावित करने का प्रयास किया जा रहा है अपनी बात से। ओके, इसके लिए जो पहले चित्र में है कि हम अपने विचारों को कई लोगों के सामने पेश कर सकते हैं। जैसे आप स्कूल में जाते हो तो जो मॉर्निंग असेंबली होती है उसमें आप अपनी बातों को रख सकते हो ताकि दूसरे सुने, अपने क्लासरूम में रख सकते हो। दूसरा है पोस्टर के माध्यम से, जगह जगह आपने इलेक्शन में अभी देखे होंगे, दिल्ली में होर्डिंग लगे थे, अभी भी लगे होते हैं, तो उसके माध्यम से। तीसरा होता है कि अखबार के विज्ञापन, जो विज्ञापन दिए जाते हैं उनके द्वारा भी प्रभावित करने का प्रयास किया जाता है। तो ये भी एक तरीका होता है कम्युनिकेशन को बेहतर बनाने का, यानी कि पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन। अब मेरी जो आदत है, जैसे हम क्लासरूम में जाते हैं तो क्लासरूम में जाने के बाद बोर्ड का यूज़ सबसे पहले होता है। आप हेडिंग लिखोगे, अब हेडिंग लिखने का मतलब बच्चों को पता है, मुझे पता है, तो फिर हेडिंग लिखने का मतलब क्या हुआ? डे, डेट और आज का टॉपिक। इसका मतलब जो कम्युनिकेशन हम करने वाले हैं उसके लिए जब तक वो बुक्स निकालेंगे उससे पहले माइंड सेट हो जाएगा कि हम किसके बारे में बात करें, माइंड है उस पॉइंट के ऊपर आ जाएगा, फोकस लेवल बढ़ता है। तो ये पिक्चर जो होती है ये भी कम्युनिकेशन को बेहतर बनाती है हमारे और इफेक्टिव बनाती है। अब जैसे जेस्चर्स का यूज़ करते हैं, हाथों को हम प्रयोग में लाते हैं। मैंने टीवी की बात की, संचार का साधन टीवी है, तो मैं हाथों से ऐसे फैला देता हूँ, थर्ड अंपायर को जैसे सिग्नल करते हैं, क्या होता है इससे? टीवी बन गया? नहीं बना, लेकिन कम्युनिकेशन बेटर हो गया, इफेक्टिव हो गया, वहाँ पर फिर कंसंट्रेशन लेवल है वो बढ़ जाता है। ऐसे ही हम स्लाइड्स का यूज़ करते हैं, कंप्यूटर का यूज़ करते हैं, किसके लिए करते हैं? हमारी बातें ज़्यादा अच्छे से क्लियर होती है, होती है, होती है। चलो मैं जनरल आपसे पूछता हूँ, शोले मूवी देखी है?
थोड़ा सा सोचिए उसके बारे में, याद आया कुछ? बहुत कुछ याद आ गया। थ्री इडियट्स देखी आपने? ज़रूर देखी होगी, याद आया? सारे चेहरे सामने आ जाते हैं। अब ये देखिएगा, आपने थ्री इडियट्स या आपने जो मूवी देखी है शोले, उस वक्त आपको ये बोला गया था कि ये एग्जाम में आएंगे? नहीं बताया गया। या आपका हंड्रेड परसेंट फोकस था कि नहीं इसको लर्न करना, रट्टा लगाना है? नहीं था। याद है अभी तक। क्यों? क्योंकि वो चीज़ें हमने देखी है। जो देखी हुई चीज़ें हैं वो हमेशा के लिए याद रहती है। सुनी हुई चीज़ें हैं वो भूल सकते हैं, पढ़ी हुई चीज़ें उसे थोड़ी ज़्यादा याद रहती है और देखी हुई चीज़ें उससे ज़्यादा याद रहती है और की हुई चीज़ें हमेशा के लिए होती है। तो यही हमारी लाइफ में भी लागू होता है कि हमें दूसरों को अगर प्रभावित करना है तो उसमें पिक्चर, डायग्राम आप जितना अधिक यूज़ कर पाओगे उतनी ही आपका कम्युनिकेशन स्किल्स है वो बेटर होता है। आप अगर एक टीचर है वो पढ़ा रहा है और एक टीचर हेडिंग भी अगर बोर्ड पे लिख रहा है, आप यकीन मानिए कि दूसरा टीचर है वो ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा, ज़्यादा अच्छे से फोकस रहेगा, कंसंट्रेशन लेवल रहेगा। यही जो हमने मूवी से सीखा कि जो मूवी के उदाहरण से कि हम जो देखी हुई चीज़ें हैं वो कभी नहीं भूलते। तो इसमें एक तरीका इफेक्टिव कम्युनिकेशन का ये है कि हमारे पास जहाँ तक पॉसिबिलिटीज़ हो वहाँ पर हम स्लाइड्स का यूज़ करें, हम आईटी टेक्नोलॉजी का यूज़ करें, अगर हम बोर्ड का यूज़ कर सकते हैं बोर्ड का यूज़ करें, या किसी टीचर इंटरव्यू में कन्विंस करना है तो हमारे पास फैक्ट्स होने चाहिए, पेपर होना चाहिए। तो वो भी एक तरीका है। बोलने के साथ साथ चित्रों द्वारा अपनी बात कह पाना या चित्रों में दिया गया संदेश समझ पाना, ये उपयोगी होता जा रहा है इक्कीसवीं सदी में, बहुत इफेक्टिव होता जा रहा है। अब आइए हम अपनी बात से लोगों को प्रभावित करने की एक गतिविधि करते हैं, उससे समझते हैं कि ये चित्र कैसे प्रभावित होते हैं। तो हमें क्या करना है, कुछ विज्ञापनों के बारे में सोचिए जो आपको अच्छे लगते हैं। सोचिए आपका फेवरेट जो विज्ञापन है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगेगा शेयर करके कि क्यों अच्छा लग रहा है। ये टीवी रेडियो पर आने वाले विज्ञापन भी हो सकते हैं, न्यूज़पेपर में। जैसे मुझे एक ऐड है वो याद है, टाटा स्काई की आती थी, इसको लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला। अब अजीब सी ऐड है लेकिन वो इफ़ेक्टिव है क्योंकि वो बच्चों के सभी की याद हो गई। तो ऐसे ही अपने परिवार के सदस्यों के साथ मिलकर के चर्चा कीजिए कि किन बातों के कारण कुछ विज्ञापन है जो एडवर्टाइजमेंट है वो ज़्यादा पसंद किए जाते हैं, ज़्यादा कैची होते हैं, ज़्यादा याद रहते हैं। अब आपको क्या करना है ये तो हमने डिस्कस किया। आपको किसी महत्वपूर्ण मुद्दे या वस्तु के लिए एक विज्ञापन बनाना है, लिखकर, चित्र बनाकर, वीडियो बनाकर या ऑडियो बनाकर। अब क्या आपका विज्ञापन दूसरों को प्रभावित कर पाएगा?
अब इसको जांचना है, यानी जितना प्रभावित कर पाया इसका मतलब उतना ही हमारा कम्युनिकेशन स्किल्स है वो बेहतर है। तो इसमें हमें देखना है कि विज्ञापन कितना प्रभावी है, तो उसके लिए हमें तीन क्वेश्चन है वो पूछने हैं खुद से ही कि क्या विज्ञापन देखने वाले को अपना फ़ायदा दिखा रहा है। कि हमें विज्ञापन इसलिए किया जाता है ना कि उसको भी लगे कि मैं ये चीज़ या प्रोडक्ट लूँगा तो फ़ायदा रहेगा, वो दिखा पा रहा है। दूसरा, क्या विज्ञापन देखने वाले को वस्तु या मुद्दे की समझ आ रही है? अगर हमने बना दिया और ये भी पता नहीं चला कि ये किस बारे में है तो फ़ायदा नहीं हुआ विज्ञापन का, यानी कि कंसेप्ट ही क्लियर नहीं हुआ उसका। तीसरा, विज्ञापन देखने के बाद क्या विज्ञापन देखने वाले को कुछ करने की प्रेरणा मिल रही है या कोई अपना नज़रिया आदत बदलने वाला है? तो ये पैरामीटर होते हैं कि विज्ञापन कितना प्रभावशाली है। अगर हमने विज्ञापन अच्छा बनाया, इसका मतलब हम इस चीज़ को भी डेवलप करें, ये चीज़ हमें डेवलप करनी है। जैसे टीचर है तो आप देखते हो कि बोर्ड का अच्छा यूज़ करते हैं कुछ टीचर्स, तो ये क्या है, उनकी कम्युनिकेशन स्किल्स हैं। ओके, चलिए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, हम थोड़ी और बात करते हैं यहाँ पर इसी एक्टिविटी की कि अब आपने विज्ञापन बनाया, अपने एक साथी है, फ्रेंड है, उसके साथ उसको शेयर कीजिए। आसान सा आजकल के टाइम में शेयर कीजिए और उसे बोलिए कि आप भी ऐसा विज्ञापन बनाए और साझा कीजिए। और फिर एक दूसरे को फ़ोन करके आपको पता लगाना है, जो आपकी डेली बात हो ही जाती होगी, तो आपको क्या पता लगाना है कि आपको पता लगाना है कि आपको विज्ञापन कैसा लगा, विज्ञापन के बारे में सवाल क्या है, विज्ञापन में सबसे अच्छा क्या था और उसको बेहतर कैसे बनाया जा सकता है। तो इससे हमें एक दूसरे से सीखने की प्रेरणा मिलेगी कि हम कैसे उसको बेटर बना सकते हैं। यानी कि हम यहाँ पे क्या सीखा आज, हमने तीसरा तरीका सीखा है कि अपनी बात को प्रभावशाली तरीके से कहने के लिए पिक्चर का, डायग्राम का, बोर्ड का उपयोग किया जा सकता है। ये स्किल भी डेवलप करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये शायद कहने से ज़्यादा प्रभावशाली होती है। तो इसमें हमने तीसरा एक तरीका समझा। तो यहाँ पर प्रभावी संचार के अनेक आयाम हैं जो हमने समझा कि किसी को ध्यान से सुनने से लेकर के उन्हें प्रभावित कर पाने तक, इनका नियमित रूप से हमें अभ्यास अगर करेंगे तो हम इसमें दक्षता हासिल कर सकते हैं और सकारात्मक रूप से जुड़ सकते हैं। तो हमने समझा है इन दोनों वर्कशीट में कि प्रभावी इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन कैसे किया जा सकता है। और यकीन मानिए कि आपको अगर आगे बढ़ना है तो आपके एकेडमिक्स जो मार्क्स हैं, आपने चाहे 99% लिए हों, 95% लिए हो, आपकी कामयाबी में 15% योगदान देते हैं। यानी कि जो आप बुक स्मार्ट हो वो आपकी कामयाबी में 15% का रास्ता तय करवाएगा, और जो 85% रह गया ना वो हमारी सोशल स्किल्स के ऊपर डिपेंड करता है, हम कामयाब होंगे या नहीं होंगे। और सोशल स्किल्स की शुरुआत होती है कम्युनिकेशन स्किल्स से।
हम अपनी बात को कैसे रख पाते हैं। तो आज से शुरू हो जाइए, अच्छे से कम्युनिकेशन स्किल के ऊपर ध्यान दीजिए, अच्छे शब्दों का चयन कीजिए, अच्छे तरीके से बोलना सीखिए। और मेरी तरफ से एक टिप्स है, आप आप कहना सीखिए, हमेशा तू नहीं, कि चाहे वो छोटा है या कोई भी है। जब हम आगे की तरफ बढ़ रहे हैं तो ये जो आप शब्द है ना, ये आप शब्द नहीं है, ये जादू होता है। बहुत सारे आपके अटके हुए काम, बहुत सारी जगह पर आपका झगड़ा है, मन मुटाव है, वो इस आप जादू शब्द है वो निपटा देगा। ओके, तो हमेशा कम्युनिकेशन करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, बहुत आगे जाओ। Thank you, bye bye, have a nice day. और इस चैनल को अगर आपको अच्छा लग रहा है सीखना तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.